So guys, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मेरा हाथ fracture हो चुक है तो मैं सोचा क्यों न किसी non-topic पे वीडियो बनाये जाए and आप में से काफी सारे लोगों के message मुझे आ रहे थे कि मैं आप लोगों को बताऊं कि कैसे आप Instagram पे grow कर सकते हैं क्या चीज आपको करनी चाहिए, क्या चीज नहीं करनी चाहिए, basically आप कैसे influencer बन सकते हैं तो आज के इस फीडियो में हम इसी topic के उपर बात करने वाले हैं and मैं Instagram पिछले 3 साल से use कर रहा हूँ and अभी giveaways भी चल रहे हैं, so hello viewers, Addy here and you're watching interesting channel called Addy के Minds So guys, यहाँ पर मैं सबसे पहले एक point के उपर बात करना चाहता हूँ, जिसके उपर उतना कोई भी ध्यान नहीं देता है कि आपको Instagram पे कोई follow क्यों करें, तो सिर्फ दोई condition में लोग आपको follow करेंगे पहला या तो वो आपको पहले से जानते होंगे, यानि कि आप Bollywood industry से belong करते होंगे, आप sports industry से belong करते होंगे, आप politician होंगे, YouTuber होंगे यानि कि आपका जो नाम है वो पहले से popular होगा, तो जो public है वो आपके life में interest रखेगी, तो आपको easily followers मिल जाएगा दूसरा condition है कि आपके जो pictures होंगे, वो एकदम lit होने चाहिए, यानि कि आप एकदम professional photo shoot करो, फिर उसको एकदम proper edit करके, upload करते समय, proper caption लिको, proper hashtag यूज करो, ताकि Instagram आपके post को viral करे, और फिर आपको followers मिल जाएगे तो अगर आप इन दोनों भी condition से belong नहीं करते हो, तो बहुत ही मुश्किल होगा आपको followers gain करने में, क्योंकि जब तक आपका reach नहीं बढ़ेगा, तब तक आपके बारे में कोई भी नहीं जानेगा तो अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या चीज आपको करनी चाहिए, और क्या चीज नहीं करनी चाहिए, और यह अगर आप follow करेंगे तो आपके जो followers हैं वो बढ़ जाएंगे यहाँ पे सबसे पहला point है कि आपको अपना username बार बार change नहीं करना चाहिए, यानि कि आप एक की बार में अच्छा username चूज करो and उसे lifetime के लिए use करो क्योंकि मान लो अगर आपको किसे ने पहले अपने किसी post पे tag किया होगा and वो post अप जाके viral हुआ है और कोई आपके account पे जाना चाहता है तो वो नहीं जा पाएगा क्योंकि आपने अपना username change कर दिया है and इन बातों पे कोई उतना believe नहीं करता है बट ये बहुत ही matter करता है तो आप एक ही username select करके उसे lifetime के लिए use करो यहाँ पे दूसरा point है आपका bio and ये बहुत ही professional होना चाहिए and इसमें आप अपने बारे में बताओ आप ये सब बिल्कुल भी मत यूज करो daddy's girl, mama's boy, king's princess ये सब बहुत ही unprofessional लगता है and मान लो आपकी reach बढ़ गई है and अगर कोई भी brand अपना advertisement कराना चाहती है बट अगर वो आपके account में जाने के बाद bio में ये सब पड़ेगी तो हो सकता है आप एक expensive deal miss कर दो तो आपको बहुत ही classy सा bio लिखना है and अगर मान लो आप कोई दूसरा काम भी करते हो जैसा कि आप actor हो, model हो, youtuber हो, blogger हो तो आप ये सारी चीज़े वाँ पे mention करो, अपने links को डालो इससे क्या होगा, brands को पता चलेगा कि आप एक famous personality हो and आपको advertisement मिलने में काफी help होगी अभी यहाँ पे एक और चीज़ आपको हमेशा करनी चाहिए कि आपको अपना email address mention करना चाहिए क्योंकि जो brands है वो आपके email address से ही आपको contact करती है, तो bio भी काफी matter करता है यहाँ पे तीसरा point है कि आपका जो account हो या तो business account होना चाहिए या फिर open account होना चाहिए अब अगर आपका account business account होगा तो उसका क्या फायदा है वो मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहला फायदा कि आप देख सकते हो आपके account में कितने लोग last seven days में आए हैं, आपके impressions कितने हैं, आपके जो followers हैं, वो किस दिन कितने बज़े active रहते हैं, तो आप काफी सारे चीज़ handle कर सकते हो, and अगर आपका business account नहीं है, तो कोई problem नहीं है, बट आपका जो account है, वो private नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका account private है, तो सबसे पहले आपके जो pictures हैं, वो viral नहीं होंगे, दूसरी बात, अगर मैं अपनी personal opinion share करूँ, तो अगर मैं आपके account पे चला गया मानल गलती से भी, and अगर मैं वहाँ पे देख रहा हूँ, कि आपका जो account है, वो private है, तो मैं तो किसी को भी request नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि at least मैं pictures देखके किसी को भी follow करता हूँ, तो आपका जो account है, वो या तो open हो, या तो business account होना चाहिए, अब यहाँ पे चौथा and सबसे important point है, कि आपको गलती से भी, SFS नहीं करना चाहिए, अब जिनको इसके बारे में नहीं पता, पहले मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ, SFS का full form होता है, shout out for shout out, basically इसमें आप मेरे account को promote करोगे, मैं आपके account को promote करूँगा, आप मेरे किसी picture का screenshot लोगे, and अपने story में ड चालूँगा, and आपको tag करूँगा, इससे क्या होगा, मेरे जो followers हैं, वो आपके account पे जाएंगे, आपके जो followers हैं, वो मेरे account पे जाएंगे, and इसका सबसे बड़ा advantage है, कि आपके जो followers हैं, वो बहुत ही बढ़ जाएंगे, मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ, जो SFS करके 15,000 followers, 30,000 followers gain किये हैं, and ये 100% real होता है, अब इसका मैं आपको सबसे बड़ा disadvantage बताता हूँ, आपके जितने भी followers SFS से आएंगे, उसमें से 60% followers unactive होंगे, यानि कि आपके followers के जो number है, वो तो काफी बढ़ जाएंगे, but आपके pictures पे आपको likes नहीं मिलेगा, आपके stories को क views नहीं आएगा, and बाद में आप खुदी regret करोगे, मेरे ऐसे काफी सारे friends हैं, जिनके followers 20,000 है, but उनके picture पे likes आता है, सिर्फ 1000, उनके Insta के video पे views आता है, 2000, उनके Insta के story को लोग देखते हैं, सिर्फ 1500, and आप भूली जाओ कि SFS करके जो आपने followers gain किया है, उससे आपको कोई भ brand contact करेगी, क्योंकि brand क्या देखती है कि आपके कितने followers है, and उसके ratio में ही आपके pictures पे आपको likes आना चाहिए, आपके video पे views मिलना चाहिए, and अभी तो जब आपके followers बढ़ेंगे, तो आपको काफी मज़ा आएगा, but बाद में आप खुदी regret करोगे, मैं एक और बार बार बोल चाहिए, यानि कि like for like, like for comment, follow for follow, ये सारे एकदम बकवास hashtag होते है, and ये impression भी अच्छा नहीं डालते है, आपको hashtags यूज़ करना चाहिए, and आपके जो picture हैं, उससे related आप यूज़ करो, and एक बात आप ध्यान में रखो कि जो भी आप hashtag यूज़ कर रहे हो, उसकी following 500K प्लस होन फिर आपके pictures पे आपको likes आएंगे, comments आएंगे, and आपके followers भी automatically बढ़ जाएंगे, अब अगर आपको उतने hashtags नहीं पता, तो आप App Store या फिर Play Store पे जाके application को download कर सकते हो, काफी सारे free applications available है, जो आपके pictures के हिसाब से आपको hashtag suggest करेंगे, तो आप अच्छे hashtags यूज़ करो, golden six point बता देता हूं कि आपको consistency maintain रखना पड़ेगा, यानि कि initial days में आप minimum चार दिन पे एक photo डालो, and वो proper होना चाहिए, यानि कि editing अच्छा हो, आपका pose अच्छा हो, caption आप अच्छा use करो, proper hashtag होना चाहिए, and आपने जिस भी brand का cloth पेना है, आप उनको tag करो, इसे क्या होगा, आपका जो picture है, वो viral हो सकता है, अब अगर आपको अच्छा photos चाहिए, तो आपके पास camera expensive होना चाहिए, एक proper photographer होना चाहिए, अच्छे कपड़े होने चाहिए, ताकि आप एक professional photos निकाल पाओ, तो अगर आपके पास ये सारी चीज़े हैं, तो बहुत ही बढ़िया बात है, and जब भी आप photoshoot को जाते हो, तो साथ में 3 कपड़े कैरी करना, ताकि आप अलग dress में pictures को निकाल पाओ, and फिर बाद में आप उन्हें upload कर सको, अब मान लो आपके पास महेंगी equipments नहीं है, आपके पास professional photographer नहीं है, उसके बाउजूद भी आपको influencer बनना है, तो यहाँ पे मेर अच्छा मारना है, and आपके clothing अच्छी होनी चाहिए, background से मतलब नहीं है, बस lightning अच्छा हो, उसके बाद में आप एक अच्छा editor hire कर लो, या फिर अगर आप अच्छे level के editing कर सकते हो, तो यह बहुत ही बढ़ियां बात है, अब आपको करना क्या है, अपने background को totally change कर देना है, बट आप इस तरीके से change करो कि पता ना लगे कि हाँ, आपने कुछ छेड़कानी की है, अपने background के साथ में, अब मैं इस type के pictures की बात कर रहा हूँ, जैसा कि आप देख सकते हो famous YouTuber and influencer, दानी जियन का इस picture कितना बढ़ियां लग रहा है, काफी professional है, and इन्होंने अपना background change किया ह तो आप इस तरीके का भी काम कर सकते हो, बट एडिटर अच्छा होना चाहिए, and बिल्कुल भी पता ना चले कि आपने background change किया है, so guys बस आज के स्वीडियो में इतना ही, आखरी में मैं फिर से एक बार recall कर देता हूँ, आप अपने username को बार-बार change मत करो, bio अच्छा यूज करो, SFS गलती से भी मत करना, and आपके जो picture की quality है, वो अच्छी होनी चाहिए, proper caption यूज़ करो, hashtags अच्छी यूज़ करो, आपके followers बढ़ जाएंगे, मैं बहुत ही जल्दी part 2 भी लाऊंगा, so guys अगर आपको ये वीडियो पसंद है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करो, स धन्यवाद, thank you.